छोटे छोटे प्रयास, छोटे छोटे प्रयास बड़ा परिवर्तन लाते हैं, बड़ा परिवर्तन लाते हैं। जी हाँ, बिल्कुल ठीक पढ़ा है आपने। इसी टॉपिक पे हम बात करने जा रहे हैं, how to increase profit without increase in price. Yes, how to increase profit without increase in price. बिना price को बढ़ाए आप किस तरह से अपने profit मार्जिन को बढ़ा सकते हैं, इसी टॉपिक पे आज हम चर्चा करने वाले हैं। फ्रेंड्स, आप लोग जानते हैं कि profit equal to selling price minus cost, मतलब किसी भी प्रोडक्ट के selling price में से अगर कॉस्ट रिड्यूस कर दी जाए तो जो बचता है उसे profit कहते हैं। लेकिन आज की इस कॉम्पिटिटिव market में हम ऐसा क्या करें कि बिना price को इंक्रीज करे भी अपने profit को इंक्रीज कर पाएं। आप जानते हैं इस समय अर्थव्यवस्था में competition है और competition के इस दौर में कोई भी व्यक्ति अपने price को इंक्रीज नहीं कर पाता, क्योंकि competition में सबसे बड़ी जो फाइट चल रही है वो price वॉर की फाइट चल रही है। और price वॉर की इस फाइट को किस तरह से जीता जाए, इस बात को हम ध्यान से सीख सकते हैं, समझ सकते हैं। अगर आप बिना selling price को इंक्रीज करें अपने profit को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को घटाना होगा। ध्यान से समझना, अगर आप अपने profit को इंक्रीज करना चाहते हैं तो selling price को बिना चेंज किए आपको कॉस्ट को घटाना होगा। जैसी आपकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन घटेगी आपका profit इंक्रीज हो जाएगा। अब ध्यान से समझना कि जब हम कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन की बात करते हैं, किसी भी प्रोडक्ट या सर्विस की कॉस्ट की बात करते हैं, तो उसमें दो तरह की कॉस्ट होती है, एक फिक्स कॉस्ट और दूसरी वेरिएबल कॉस्ट। फिक्स कॉस्ट वो कॉस्ट होती है जिसमें कोई चेंज नहीं किया जा सकता और उसमें प्रोडक्शन होने या ना होने का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, जैसे आपका फैक्ट्री रेंट, जैसे आपका जनरल इलेक्ट्रिसिटी, जैसे आपका जनरल स्टाफ सैलरी। ये वो खर्चे हैं जहां आपका प्रोडक्शन अगर जीरो भी हो जाए तब भी ये कॉस्ट लगातार समान चलती रहती है, और अगर आपका प्रोडक्शन बढ़ भी जाए तब भी ये कॉस्ट फिक्स रहती है। फॉर एग्जाम्पल, मान लीजिए आपका फैक्ट्री रेंट 50,000 है, आपका जनरल इलेक्ट्रिसिटी 20,000 है, आपका जनरल स्टाफ सैलरी 30,000 है, तो टोटल आपका जो एक्सपेंडिचर होता है वो है 1 लाख रुपी पर मंथ। अगर आप 1000 प्रोडक्ट प्रोड्यूस करते हैं अपनी फैक्ट्री में तो आपकी जो cost of production fix cost की आती है वो 100 रुपी आती है। मतलब आपको एक प्रोडक्ट प्रोड्यूस करने में जो फिक्स खर्चा आता है वो 100 रुपये आता है। अगर आप किसी भी तरीके से ये समझ जाएं कि किस तरह से अपने प्रोडक्शन को बढ़ाऊं, किस तरह से अपनी sale को बढ़ाऊं, तो आप अपनी कॉस्ट को कम कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आप उसी कॉस्ट में 2000 प्रोडक्ट बनाएंगे तो आपकी कॉस्ट 50 रुपये पर प्रोडक्ट आएगी। अगर उसी कॉस्ट में आप 5000 प्रोडक्ट बनाएंगे तो आपकी कॉस्ट 20 रुपये प्रोडक्ट आएगी। अगर उसी कॉस्ट में आप 10,000 प्रोडक्ट बनाएंगे तो आपकी कॉस्ट 10 रुपये पर प्रोडक्ट आएगी। इसका मतलब अगर आपको ऐसा फार्मूला मिल जाए जिसमें आप ये समझ पाएँ कि अपने प्रोडक्शन को मैं कैसे बढ़ा सकता हूं और प्रोडक्शन बढ़ने के बाद उस सारे प्रोड्यूस माल को कैसे sale कर सकता हूं, तो सारी प्रॉब्लम सॉल्व होती है। सेकंड जो कॉस्ट होती है उसको वेरिएबल कॉस्ट कहते हैं, और वेरिएबल कॉस्ट वो कॉस्ट होती है जहां पर आप जितना प्रोडक्शन बढ़ाते जाएंगे धीरे धीरे प्रोपोर्शनेट वो भी बढ़ना शुरू हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, एक सूट सिलने में आपको एक मीटर का कपड़ा लगता है, दो सूट सिलने में दो मीटर का कपड़ा लगता है, तीन सूट सिलने में तीन मीटर कपड़ा लगता है। तो कॉस्ट बिल्कुल सेम आती है वेरिएबल। लेकिन अगर आप बल्क बाइंग का फार्मूला समझ जाएं तो आप अपनी कॉस्ट ऑफ वेरिएबल प्रोडक्ट को भी कम कर सकते हैं। इसका मतलब यदि आपकी प्रोडक्शन ज़्यादा होगी तो आपके वेंडर्स भी आपको कम कॉस्ट पर मटेरियल सप्लाई करने के लिए तैयार होंगे। अगर आप अपने वेंडर को कैश पेमेंट या एडवांस पेमेंट देंगे तो भी वो आपको कम कीमत पर मटेरियल सप्लाई करने के लिए तैयार हो जाएंगे। इसीलिए आप बल्क बाइंग पर जाएंगे, एडवांस पेमेंट के मेथड का इस्तेमाल करेंगे, कैश पेमेंट के मेथड का इस्तेमाल करेंगे तो आपकी वेरिएबल कॉस्ट भी कम हो जाएगी। और मैंने आपको बताया था जैसे ही आपकी कॉस्ट रिड्यूस होती है, price चेंज किए बिना आप अपने profit को इंक्रीज कर पाते हैं। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहां शुरू होती है कि बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि सर आपने ये तो बताया कि किस तरह से हम अपने profit को बढ़ाने के लिए प्रोडक्शन को इंक्रीज करें, लेकिन इतना मेटल प्रोड्यूस कैसे करें जब कंजम्पशन नहीं है। इसका मतलब अगर आपके पास टारगेटेड sale नहीं है तो आप ज़्यादा प्रोडक्शन करके भी क्या करेंगे। यस फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताता हूं किस तरह से आप अपनी sale को इंक्रीज कर सकते हैं और वो कौन-कौन से ऐसे फार्मूलाज हैं जिनका इस्तेमाल करके कंपनी अपनी sale को निरंतर बढ़ाती जा रही है। फ्रेंड्स, आप एक बात तो समझ गए कि अगर आप अपनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को घटा लें तो price को इंक्रीज करे बिना भी आप अपने profit को बढ़ा सकते हैं, लेकिन कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन तभी घट सकती है जब आप सेम टाइम में अपनी प्रोडक्शन को बढ़ा लें। आप प्रोडक्शन तो तभी बढ़ा सकते हैं जब आपकी sale बढ़ेगी। तो बात करते हैं किस तरह से अपनी sale और प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए कौन-कौन सी स्कीम्स, कौन-कौन से फार्मूलाज, कौन-कौन से मेथड्स को इंप्लीमेंट किया जाए ताकि आप अपने प्रोडक्शन को बढ़ा सकें, अपनी sale को बढ़ा सकें और बिना price रिड्यूस किए, बिना price इंक्रीज किए बहुत अच्छा profit जनरेट कर सकें। उम्मीद करता हूं कि आप अपने business में इन पॉइंट्स को इंप्लीमेंट करेंगे और इंप्लीमेंट करने में क्या-क्या प्रॉब्लम आ रही है मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ, उसका सॉल्यूशन मैं आपको अगली वीडियो में दूंगा। और साथ ही साथ अपने business को निरंतर बढ़ाने के लिए प्रयास करें, अपने फ्रेंड्स, अपने रिलेटिव्स के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।